Disclaimer है इस वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपने कहीं पे भी डेटा को स्टोर करके रखे हो, जैसे Computer में, हार्ड डिस्क में, पेन ड्राइव में, एसडी कार्ड में या तो फिर mobile फ़ोन में, तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उस डेटा को डिलीट कर दोगे। लिटरली बता रहा हूँ, आप उस डेटा को डिलीट कर दोगे। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अब हम जब भी डेटा को स्टोर करते हैं ना, तो एक लॉन्ग टर्म के लिए स्टोर करते हैं, जैसे कि कितना दिन भी चल जाए, हम तो उसे पूरी ज़िंदगी के लिए ही स्टोर करके रखते हैं। लेकिन जिस चीज़ में हम उसको स्टोर करके रखते हैं, जैसे Computer में ही हो गया, हार्ड डिस्क में, या तो फिर पेन ड्राइव में या एसडी कार्ड में, कुछ में भी अगर उसे स्टोर करके रखते हैं ना, तो कहीं ना कहीं उसे फॉर्मेट हो जाना या डिलीट हो जाना या तो फिर वो करप्ट हो जाना, वो एक आम बात है। कहीं ना कहीं एक देखा जाए तो पेन ड्राइव का या तो फिर कोई भी स्टोरेज डिवाइस का लाइफ होता है दो से चार साल, इतना के बीच में कहीं ना कहीं हो सकता है आप ही से गलती से फॉर्मेट हो जाए या डिलीट हो जाए। तो ऐसे में एक ही चांस बचता है जो कि रिकवर करना डेटा को। लिटरली बता रहा हूँ ना, जब आप डेटा को रिकवर करोगे तो आपका वही काम आएगा ना जब जो कि डेटा डिलीट हुआ है। अगर जैसे बताऊं कि अगर आप अपने डेटा को अभी अगर डिलीट कर देते हो, तो अगर आने वाले टाइम में कभी भी डेटा अगर आपका वो करप्ट हो जाता है या तो फिर फॉर्मेट हो जाता है, तो अभी के फ़िलहाल में ज़्यादा चांस रहता है, अगर आपने ज़्यादा बार डिलीट किया है डेटा को, तो कहीं ना कहीं पूरा का पूरा रिकवर होने का चांसेज रहता है। फ्री का सॉफ्टवेयर से, पेड का सॉफ्टवेयर से आ जाता है पूरा, बट फ्री का सॉफ्टवेयर में ये चीज़ ज़्यादा काम करता है। मैं अगर अपना बताऊं तो मेरा कुछ दिन पहले ही पूरा का पूरा डेटा करप्ट हो गया था वायरस से। तो वैसे में दो साल पहले मैंने डेटा को डिलीट किया था, फॉर्मेट किया था, तो वो डेटा मैंने अब रिकवर किया। तो वो अब खुशी मिलता है कि पहले जो डेटा हमने डिलीट किया था वो अच्छा किया था, अगर डेटा डिलीट नहीं करता तो लिटरली मैं आज वो वापस नहीं आता। तो ऐसा ही आपको भी करना है, जहाँ भी स्टोरेज करना है ना, स्टोर जहाँ भी आपने डेटा को स्टोर करके रखा है, तो अगर आपके पास टाइम है तो उसका एक और कॉपी बना लो और फिर उस डेटा को डिलीट कर लो और फिर उसी डेटा को वहीं पे पेस्ट कर दो, अगर हो सके तो। अगर आप अपने Computer में भी डेटा को रखते हो तो पहले उसे कॉपी करना है, कहाँ पे, डेस्कटॉप पे कॉपी करना है, फिर उसे फाइल में, जो भी फाइल में आप रखते हो वो फाइल में उसे कॉपी कर लेना है और फिर डेस्कटॉप वाला डिलीट कर देना है। ऐसे होने का चांस है। देखो Computer वगैरह बहुत बार क्या होता है ना कि Computer वगैरह करप्ट होते रहता है वायरस से के चलते या कुछ भी चलते, तो ऐसे में ज़्यादा चांसेज है कि आपका डिलीट डेटा रिकवर हो जाए। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। अगर मैं भी ये चीज़ आपको अभी नहीं समझ में आएगा, बाद में जब आपका कोई भी डेटा करप्ट हो जाएगा और रिकवर करने की बारी आएगा ना, तो उस टाइम ये चीज़ ज़्यादा समझ में आएगा कि काश मैं उस टाइम डिलीट कर लेता। तो आप ये देख सकते हो। बाय।